हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको Class 3rd की EVS की बुक से स्टार्ट करी थी, जिसमें हमने 21 चैप्टर तक करवा करवा दिया था मैंने आपको आने वाले CTET exams की। तो अगर आपने उस वीडियोस को नहीं देखा है तो मैं रिकमेंड करूंगा पहले आप वो वाली वीडियोस देख लीजिए, क्योंकि बचे हुए तीन चैप्टर जो हैं वो आज हम कंप्लीट कर लेंगे और Class 3rd की EVS हमारी खत्म हो जाएगी। फिर हम क्लास फोर्थ के बारे में बात करेंगे। ओके, इसलिए अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो रिकमेंड करूंगा पहले आप वो देख लीजिए, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है प्लेलिस्ट का, वहां जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हो। ओके, तो चलिए आज हम बात करेंगे उससे आगे वाली चैप्टर्स की। तो इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो ये आपका कंटेंट यानी कि विषय सूची है Class 3rd की EVS की बुक का। तो आपने जो देखा जाए तो हमने इसके कितने तक चैप्टर कर लिए थे, तो 21 चैप्टर तक कर लिए थे, जो कि था तरह तरह के परिवार। आज हम बात करेंगे 22 चैप्टर से, जो कि आपका दाएं बायां, फिर उसके बाद में कपड़ा सजा कैसे, और तीसरा जीवन का जाल। ओके, तो ये आपके तीन चैप्टर होने के बाद Class 3rd की EVS हमारी खत्म हो जाएगी। तो चलिए सेकंड 22 चैप्टर से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये रहा आज का अपना पहला टॉपिक, टॉपिक जिसे आप बोल सकते हो चैप्टर नंबर 22, जो कि आपका दायां और बायां। तो दोस्तों आज के जो तीन चैप्टर है इसमें कोई भी आपका कंटेंट यानी कि जो 15 नंबर की कंटेंट आती है वो कोई भी नहीं है, सारे पेडागोजिकल टर्म है, बिल्कुल छोटे छोटे से टॉपिक है, आज जल्दी खत्म हो जाएगा। ओके, चलिए एक बार नजर डाल लेते हैं, क्या पता कहाँ से क्वेश्चंस आपके पूछ लिए जाएं। यहाँ पर एक पोएम दे रखी है दाएं और बाएं, क्योंकि छोटे बच्चे हैं उनको दाएं और बायां समझाने के लिए पोएम दे रखी है। ओके, चलिए तो पहला पॉइंट आ जाता है आपका जो कि पेडागोजिकल टर्म है, बोल रखा है हाव भाव के साथ गाना गाने में बच्चों को मजा आएगा। ध्यान रखिएगा, बच्चों को कोई कहानी सुना रहे हो, कविता सुना रहे हो, तो हम उसको कैसे गाते हैं, हाव भाव के साथ गाते हैं, जिससे क्या आता है बच्चे को आनंद आता है, मतलब मजा आता है, क्योंकि छोटी क्लास के बच्चे हैं उनको खेल खेल से ही हमें सिखानी चाहिए सारी चीजें, तो मजा आएगा, जिससे बच्चा क्या सीख पाएगा, दायां बायां ऊपर नीचे और आगे पीछे का जो कंसेप्ट होता है वो बच्चा समझ पाएगा। और बच्चे को क्या करना चाहिए, अपने स्वयं के अनुभव से सीखना चाहिए। कैसे, तो आप बच्चे से दाएं बाएं समझाने के बाद पूछ सकते हो कि बेटा आपके दाएं में क्या है, जैसे कि राइट हैंड साइड में कौन कौन बैठा हुआ है, क्या क्या है, या फिर लेफ्ट हैंड साइड में क्या क्या है। ओके, तो इसलिए बच्चे के खुद के अनुभव से बच्चों को सीखने का हमें क्या देना चाहिए, अवसर देना चाहिए। और जो भी चीज़ सिखा रहे हो हमें कैसे सिखाना चाहिए उसको, मज़ेदार तरीके से, ताकि बच्चा उसको आनंद में सीख सके खेल विधि का उपयोग करके। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। तो नीचे की तरफ आए तो कुछ इमेजेस दे रखे हैं और कुछ नहीं है, दाएं बाएं और नक्शे समझने के लिए ध्यान रखिएगा, नक्शा समझना बच्चों को यहाँ सिखाया जा रहा है, क्योंकि नक्शे से रिलेटेड काफी बार आपके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो स्कूल है, फिर पेड़ है, दुकान है, डाकघर है, कुआं, पार्क, घर है, कहाँ से कौन से कितनी बार मुड़ना पड़ता है उसके बारे में यहाँ पर पूरी की पूरी चर्चा की गई है। ओके, तो नीचे की ओर आए तो यहाँ पर आपके कितने पॉइंट्स है, आपका एक पेडागोजिकल टर्म शायद और आपके यहाँ पर मुश्किल ही होंगे। फिर भी आपके नीचे की तरफ आए तो यहाँ पर आपका एक और पेडागोजिकल टर्म आ गया, जो कि बोल रखा है देखो, नक्शे में निशान बनाने की आवश्यकता को स्पष्ट करना है और बच्चे द्वारा बनाए निशान पर चर्चा करना रुचिकर और उपयोगी रहेगा। जैसे कि अभी आपको ये नक्शा दे रखा है, यहाँ पर आपको अलग अलग चीज़ें बनानी है, जैसे कि स्कूल, डाकघर, पेड़, अस्पताल, चाहे वो बस स्टॉप हो, कुआं हो, दुकान हो, गेट हो, घर, वो सारी चीज़ें बता बनानी है। तो इसलिए बोला गया है कि नक्शे में निशान बनाने की आवश्यकता को स्पष्ट करना, कि बच्चे को उस चीज़ को समझना, क्योंकि आप देखते हो किसी भी कॉलोनी के बाहर जाओगे तो कॉलोनी के बाहर उस कॉलोनी का मैप लगा रहता है, तो उस चीज़ को समझने के लिए हम बच्चों को क्या कर रहे हैं, शुरू से ही मदद कर रहे हैं। जो कि क्या होगा, बच्चों के द्वारा गए बच्चों के द्वारा बनाए गए निशान पर चर्चा करना रुचिकर और उपयोगी रहेगा, ताकि बच्चों को हम समझा सकें और बच्चे भी उस चीज़ को कैसे समझ सकें, आनंद तरीके से सीख सकें और साथ ही साथ में खुद अपने आप सीख सकें। सबसे मेन इंपॉर्टेंट यही होता है कि बच्चा खुद अपने आप कैसे सीख सकता है। और यहाँ पर देखो पृष्ठ एक सौ उनचास बोल रखा है, जो कि पेज नंबर 149 में अस्पताल की जगह वहां पर आपको ये साइन दे रखा होगा प्लस का। तो ये प्लस का साइन किस चीज का होता है, हॉस्पिटल के लिए होता है। तो ये कुछ निशान के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी दे रखी है। पूरा नाम लिखने के बजाय वहां पर क्या लिख साइन बना दिया गया था, प्लस का, जिसका मतलब क्या है वहां पर अस्पताल है, ओके, हॉस्पिटल है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे आपके चैप्टर नंबर 22 के। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक का टाइटल है आपका कपड़ा सजा कैसे, यानी कि टॉपिक नंबर 23। तो यहाँ पर सिंपली एक आपको एक चुन्नी देखने को मिल रही होगी जो कि काफ़ी डिजाइनर है, जो कि एक दुपट्टा दिया गया था एक लड़की को। तो उस दुपट्टे का वो किस किस प्रकार से इस्तेमाल कर सकती है उसके ऊपर ये पूरी की पूरी कहानी दे रखी है। और साथ ही साथ में कुछ कागजों को काटकर आपस में गूंथ कर कैसे डिजाइन बनाए जा सकते हैं उसके ऊपर बात करी गई है। या फिर हम भिंडी का उपयोग देखा होगा आपने बचपन में, धागे से डिजाइन बनाए होंगे, भिंडी से रंग में डुबो डुबो के आपके डिजाइन बनाए गए होंगे, उसके ऊपर बात की गई है। जिसमें से आपका एक पॉइंट यहाँ पर दिया गया है कि बच्चों के द्वारा कागज की बुनाई, जैसे कि मैंने अभी आपको ये डिज़ाइन दिखाया, दो कागज़ों के अलग-अलग रंगों को आपस में मिलाकर कुछ डिज़ाइन बनाए गए थे, इसी को ही कागज़ की बुनाई कहा गया है। तो कागज़ की बुनाई और कपड़े पर छपाई, जो कि अभी आपकी भिंडी के अलग-अलग या फिर शीशे वगैरह लगा सकते हो उस पर, तो कपड़े पर छपाई करना हरा हमारी क्या है, पारंपरिक कला है, जो कि आपने अधिकतर राजस्थान वगैरह में देखे होंगे इस प्रकार के कपड़े, जो कि हमारी क्या है ट्रेडिशनल क्लॉथ्स होते हैं, हमारे पारंपरिक कला होते हैं ये। इसको बढ़ावा देने के लिए हम क्या कर सकते हैं, बच्चों को इसके बारे में बताना चाहिए और उसको दिखाकर उसको समझाने का हमें क्या करना चाहिए, उसे मौका देना चाहिए, जिससे हमारे क्या हो गए पारंपरिक जो हमारी कलाएं हैं, जो हमारे पूर्वजों के द्वारा हमारे उपयोग किए जाने रहे थे, उनको हम आगे बढ़ा सकें। उस चीज़ को समझने के लिए, उस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए हम बच्चों को उस चीज़ के क्या कर सकते हैं, समझा सकते हैं। ओके, तो यही आपका एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि चैप्टर नंबर 23 में था। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक और आज का लास्ट टॉपिक है 24 जो कि है आपका जीवन का जाल। यहाँ पर कहने का तात्पर्य ये है, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में यानी कि कल के वीडियो में बताया था कि सारी चीज़ें क्या है, एक दूसरे के ऊपर इंडिपेंडेंट है। जैसे कि आम के बगान में चिड़िया को नहीं आने दिया तो कीड़ों ने क्या कर दिया था, आम खराब कर दिए थे, इसलिए हमें यहाँ पर जीवन के जाल के बारे में बताया गया है। ओके, जैसे कि आपका सांप चूहे के ऊपर निर्भर तो चूहे के ऊपर निर्भर होता है, चूहा किसी और चीज़ के ऊपर, वो किसी और चीज़ के ऊपर, और जो पौधे खाते हैं वो सूरज के ऊपर। मतलब हर कोई चीज़ जो है एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती है, जो कि अधिकतर आपका साइकिल चेन से यानी कि जो आपका जीवन का जाल होता है, चक्र होता है, उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपका ऐसा कोई मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं दे रखा था, बस आपके दो तीन कुछ पेडागोजिकल टर्म दे रखे थे। जैसे कि यहाँ पर देखो लिख रखा है कि बच्चों द्वारा बनाया गया जाल उनके परिवेश में मिलने वाली चीज़ों की परस्पर निर्भरता की समझ को दर्शाता है। कक्षा में इस विषय पर चर्चा करने से उस उन्हें जाल बनाने में मदद मिलेगी। अब ये जाल बनाने में कौन सी मदद मिलेगी? अब ये जाल नहीं है कि कोई इधर उधर का जैसे मछली पकड़ने का जाल हो या कोई और जाल हो, उस जाल की बात नहीं करी गई है, जीवन के जाल के बारे में बात करी गई है। ओके, तो बच्चे के आसपास के जो परिवेश में जो मिलने वाली चीजें हैं उसके ऊपर जो निर्भर होते हैं उन चीजों के ऊपर जाल की बात करी गई है। फॉर एग्जाम्पल, आपकी कॉलोनी में कोई ना कोई सब्जी बेचने वाला आता होगा, तो उससे आप सब्जी खरीदते हो और सब्जी बनाकर आप खाते हो, जिससे आपका स्वस्थ रहता है और स्वस्थ रहने के कारण ही आप किसी काम को कर पाते हो। तो वहां पर क्या है, जो सब्जी वाला है आप उसके ऊपर निर्भर हो सब्जी लेने के लिए, सब्जी वाला आपके ऊपर निर्भर है, वो पैसे लेगा तभी वो अपनी दूसरी जरूरत चीजों को खरीद पाएगा, उनको पूरा कर पाएगा, और आप खाना खाकर आप स्वस्थ रहोगे, जिससे आप अपने कार्य को कर पाओगे। तो सारी चीजें जो आपके आसपास निर्भर होती है उन चीजों के ऊपर समझाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जो आपका घर बना रहता है वो घर किस चीज से बनता है? ईंटों से। ईंटें किस चीज से बनती है? मिट्टी और पानी से। और मिट्टी और पानी हमें किस चीज से मिलता है? कुदरत से। और वहां पर जो पानी आता है कहां से आता है? या तो समुद्र से या फिर बरसात से। तो ये सारा का सारा जो जीवन चक्र है जो कि आसपास है आपके, उन चीजों को हमें बच्चों को क्या करना चाहिए, समझाना चाहिए और बच्चों को समझने के लिए उन चीजों को मदद करनी चाहिए। पहले अपने परिवेश से ही स्टार्ट करना चाहिए ताकि पत-, बच्चा क्या कर सके, अपने जीवन चक्र में जो भी उसका चीजें हैं उन चीजों को वो अपने जीवन से ही स्टार्ट कर सके समझने की। ओके, तो यही आपका एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था इस चैप्टर में। नीचे कुछ नहीं दे रखा, बस टिप्पणी टिप्पणी करके कुछ खाली पेज दे रखे हैं कि आपके क्या सुझाव हैं उस चीज को लिखने के लिए कुछ ब्लैंक पेजेस दे रखे हैं आपके। ओके, तो ये थे आपके आज के 22, 23 और 24 तीन टॉपिक। तो आज हमारा थर्ड क्लास की EVS का जो पूरा कंटेंट था वो खत्म हो गया है। ओके, अब मैं आपको एक वीडियो लेके आऊंगा जिसमें आपके एक से लेकर चौबीस एक वीडियो में करवाऊंगा, जिसमें इंपॉर्टेंट कंटेंट, ध्यान रखिएगा पेडागोजिकल टर्म नहीं, यहां पर मैं आपको कंटेंट और पेडागोजी दोनों करवा रहा हूं। उसमें केवल मैं कंटेंट बताऊंगा जो कि पंद्रह नंबर का पूछा जाता है, जो आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखने ही रखने होंगे। ओके, तो वो एक वीडियो लेके आऊंगा, चाहे वो एक घंटे की हो, दो घंटे की हो, कितने की भी हो, पूरा का पूरा मैं आपको एक वीडियो में करवाने की कोशिश करूंगा, ताकि आपकी रिवीजन भी हो जाए और कुछ जो नए बच्चे हैं वो भी समझ सकें कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। और अब आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज भी स्टार्ट कर दूंगा, क्योंकि कुछ आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया है, तो अब आपको क्वेश्चन करने में भी हेल्प मिलेगी। ओके, तो अब आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज भी मैं स्टार्ट कर दूंगा कि प्रीवियस ईयर में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। ओके, तो ये था दोस्तों आज की हमारी EVS Class 3rd की बुक का कंटेंट। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।